Hello everyone, जैसे कि आप जानते हो YouTube लगातार अपनी सेटिंग्स और इंटरफेस में अपडेट करते जा रहा है और YouTube अपने YouTube streaming experience को भी बहुत अच्छा करने की कोशिश कर रहा है। ये ना सिर्फ एक यूजर के लिए बल्कि एक यूट्यूबर के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। फॉर एग्जाम्पल, आपने देखा होगा YouTube का एक नया अपडेट आया है टाइम्स कोड, या आप उसे timestamp भी बोल सकते हो। ये क्या है, ये देखिए, ये मेरी एक वीडियो है, मैं इसमें ऑलरेडी वो टाइम्स कोड या timestamp यूज कर चुका हूँ, जिससे आपको पता लगता है कि वीडियो के किस पार्ट में कौन सी चीज है। वीडियो की टाइमलाइन है वो एक पोर्शन में कट होती है, जिस पर्टिकुलर पोर्शन का हमें पता होता है कि कौन सा टॉपिक किस जगह पे है या किस पोर्शन में है, तो इसको टाइम्स कोड बोलते हैं, ऐसे timestamp भी बोल सकते हैं, राइट। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि timestamp है क्या, timestamp को हम अपनी वीडियो में कैसे लगाएं और ये एक यूट्यूबर और एक यूजर के लिए कैसे यूजफुल है। तो मेरा नाम है राज और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Upcoming World में। तो मैं आपको बता दूं आप इस timestamp को कैसे लगा सकते हैं। जैसे मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में इसे लगाया हुआ है, ये देखिए टाइम्स कोड, इसको आप यहां से लगा सकते हो। आपको बस टाइम लिखना है पोर्शन में। अब एक नई वीडियो में लगाते हैं कि आप इसे कैसे लगा सकते हैं, उसके लिए आपको जाना है यूट्यूब में, और यूट्यूब के बाद आप अपने YouTube studio में जा सकते हैं। उस वीडियो में जाना है जिसमें आपको टाइम्स कोड या timestamp का यूज करना है। तो एडिट पे जाइए आप। जैसे एडिट पे आप जाएंगे तो आपको कहीं डिस्क्रिप्शन में कहीं भी जाके, जैसे मैं यहाँ जाता हूँ, मैंने ऑलरेडी इस वीडियो का जो टाइम्स कोड है वो बनाया हुआ है, तो मैं उसे यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ। अभी कॉपी करने से आपको चला के दिखा देता हूँ। इस वीडियो में देखिए टाइम्स कोड कहीं भी नहीं लगा हुआ है। ओके, तो अब मैं आपको टाइम्स कोड लगा के दिखाता हूँ कि इस वीडियो में कैसे आपको टाइम्स कोड लगाना है। तो उसके लिए आपको जाना है इसके डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन में आपको बस जो जो पोर्शन आपको दिखाना है कि इस टाइम से इस टाइम के बीच में ये पर्टिकुलर टॉपिक है, ये इंट्रोडक्शन है, या ये पर्टिकुलर टॉपिक है, यहाँ पे क्लोजिंग है, यहाँ पे मैंने सब्सक्रिप्शन के लिए रिक्वेस्ट की है, तो वही चीजें बस आपको दिखानी है। मैंने ऑलरेडी ये बनाया हुआ है, टाइम लिखा हुआ है, तो मैं उसको यहाँ पे सीधा कॉपी कर देता हूँ। ये मैंने कॉपी कर दिया है। ओके, इसके बाद आपको जाना है सेव पे। जैसे आप इसे सेव करते हो, आ, ये देखिए ये सेव हो गई है, चेंज सेव। ओके, अब आप बैक जा सकते हो। जैसे आप बैक जाके अब मैं इसको वीडियो को दोबारा चला के देखता हूँ कि इसमें टाइम्स कोड आया है कि नहीं आया है। ये देखिए, फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ वही वीडियो है, इसमें टाइम्स कोड आ चुका है। तो यहाँ पे इससे इस टाइम के बीच में इंट्रोडक्शन है और इससे इस टाइम के बीच में that how to use that how to add social media link to channel, इसके बाद सोशल मीडिया आइकन्स और इसके बाद सब्सक्रिप्शन रिक्वेस्ट। ये देखिए ये पोर्शंस में आ चुका है। तो बस आपको इतना करना है, आपको बस वो पोर्शन या वो टाइम आपको कहीं लिख लेना है, वो याद कर लेना है कि किस से किस टाइम के बीच में आपको आ, कौन सा टॉपिक चाहिए, बस उसको लिख के अपनी डिस्क्रिप्शन में सेव कर देना। और जैसे ही आप इसे डिस्क्रिप्शन में सेव करते हो, आपको ये देखिए इस तरह का आपको टाइम्स कोड करके डिस्क्रिप्शन में लिखते हैं एंड आपको सेव कर देना है। सेव आपकी वो वीडियो रेडी हो जाएगी टाइम्स कोड के साथ। एंड अब मैं मैं आपको बता दूं ये एक यूजर और एक यूट्यूबर के लिए क्यों बेनिफिशियल है। ये इस वीडियो को एक यूट्यूब और एक गूगल एल्गोरिथम के लिए यूजर फ्रेंडली बनाती है। अब आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो आपको मोस्टली दिखेगा कि एक यूट्यूब के एक पर्टिकुलर पार्ट आपको दिख जाएगा जिसमें आपने जो भी पोर्शन लिखा हुआ है। जैसे मैंने एक पार्ट में लिखा हुआ है add social media icon to YouTube, तो वो यूट्यूब की उस वीडियो को गूगल पर भी रैंक कराएगा उस पर्टिकुलर पोर्शन को। और एक यूजर के लिए क्यों अच्छा है? एक यूजर के लिए इसलिए अच्छा है क्योंकि यूजर को जो पार्ट देखना है उस वीडियो में से वो डायरेक्ट उस वीडियो पे उस पर्टिकुलर पार्ट पे जा सके। यूजर को पूरी वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी। यूट्यूबर अपनी वीडियो में क्लियर बता सकता है कि इस पोर्शन में ये टॉपिक है, इस पोर्शन में ये टॉपिक है, और यूट्यूब टाइटल के साथ साथ यूट्यूब डिस्क्रिप्शन के साथ साथ एक और यूट्यूब टेक्स्ट के साथ साथ उन्हें ये पोर्शन भी मिल जाता है रैंक कराने के लिए गूगल पर, राइट। तो इसलिए एक यूट्यूबर के लिए भी ये बहुत अच्छा है। तो इस वीडियो को मैंने काफी शॉर्ट एंड सिंपल रखने की कोशिश की है कि आप टाइम्स कोड या timestamp को कैसे यूज कर सकते हैं, कितना बेनिफिशियल है एक यूजर और एक यूट्यूबर के लिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, because आप यूट्यूब पे कैसे ग्रो कर सकते हैं इसके लिए मैं टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस लाता रहता हूँ। Thank you so much.